महुआ मोइत्रा ने योगी सरकार को घेरा, अनिल दुजाना एनकाउंटर पर किए सवाल। देखें योगी के लिए महुआ मोइत्रा ने क्या कहा। यूपी में बाहुबलियों और अपराधियों के खिलाफ सरकार का एक्शन जारी है। यूपी के Meerut में एस टी एफ ने गैंगस्टर अनिल दुजाना को एक एनकाउंटर में ढेर कर दिया। इसके बाद TMC सांसद महुआ मोइत्रा ने इस पर सवाल उठाते हुए योगी सरकार को घेरा है। TMC सांसद ने ट्वीट करते हुए कहा है कि हमारे संवैधानिक लोकतंत्र में अतिरिक्त न्यायिक हत्या की कोई जगह नहीं है। महुआ मोइत्रा ने ट्वीट के जरिए योगी सरकार से सवाल किया कि क्या कानूनी कार्रवाई के बजाय मुठभेड़ के दौरान हुई हत्याएं जगह क्यों ले रही हैं। माननीय मुख्यमंत्री अजय बिष्ट को खून की वासना है, इसलिए संतुष्टि पाने के लिए यूपी पुलिस को निर्देश दिए हैं। हम मगर हमारे संवैधानिक लोकतंत्र में अतिरिक्त न्यायिक हत्या की कोई जगह नहीं है। बता दें कि गौतम बुद्ध नगर समेत पश्चिमी यूपी के जिलों में आतंक का पर्याय बन चुके बादलपुर के दुजाना गांव के कुख्यात अपराधी अनिल दुजाना आखिरकार मारा गया। Meerut में यूपी एस टी एफ के साथ मुठभेड़ में अनिल दुजाना ढेर हो गया। बताया जा रहा है कि गैंगस्टर अपने साथियों के साथ मीटिंग के लिए निकला हुआ था। मुखबिर ने यूपी एस टी एफ को अनिल के बारे में सूचना दे दी, जिसके बाद घेर कर उसे मुठभेड़ में ढेर कर दिया गया। अनिल दुजाना ग्रेटर नोएडा के बादलपुर थाना क्षेत्र का गैंगस्टर था। छत्तीस साल की उम्र के अनिल दुजाना पर बासठ केस चल रहे थे। यही वजह है कि पुलिस ने उसके सिर पर पचहत्तर हजार रुपए का इनाम रख रखा था। दुजाना पर बासठ मामलों में अठारह मर्डर समेत रंगदारी, लूटपाट, जमीन पर कब्जा, कब्जा छुड़वाना और आर्म्स एक्ट जैसे गंभीर मामले शामिल हैं। उस पर राष्ट्रीय सुरक्षा कानून यानी रासो का और गैंगस्टर एक्ट भी लगा था। गैंगस्टर सुंदर भाटी पर ए के सैंतालीस हमले का आरोपी था। वो दो हज़ार बारह से जेल में था और जनवरी दो हज़ार इक्कीस में बेल पर आया था। बुलंदशहर पुलिस ने पच्चीस हज़ार और नोएडा पुलिस ने पचास हज़ार का इनाम उस पर रखा था। पुराने केसों में पेश नहीं होने से अदालत से गैर जमानती वारंट जारी कर रखा था। बता दें कि कुख्यात अपराधी अनिल दुजाना पर अठारह मर्डर समेत रंगदारी, लूटपाट, जमीन कब्जा छुड़वाना और आर्म्स एक्ट समेत बासठ केस दर्ज हैं। जानकारी के मुताबिक वो दो हज़ार बारह से जेल में था और जनवरी दो हज़ार इक्कीस में बेल पर आया। वहीं इस पर बुलंदशहर पुलिस ने पच्चीस हज़ार और नोएडा पुलिस ने पचास हज़ार का इनाम रखा था। इसके अलावा गैंगस्टर के खिलाफ दिल्ली में आर्म्स एक्ट का केस भी दर्ज था। सूबे में लगातार आ रहे एनकाउंटर के मामलों को लेकर योगी सरकार की आलोचना की जाती रही है। यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कई बार कहा कि वो राज्य में खूंखार अपराधियों और गैंगस्टरों से छुटकारा पाने का इरादा रखते हैं। हाल ही में गैंगस्टर अतीक अहमद का बेटा असद एनकाउंटर में मारा गया था। फरवरी में बहुजन समाज पार्टी के एक नेता की हत्या के मामले के गवाह को गैंगस्टर अतीक अहमद के बेटे असद ने गोली मार दी थी। इस खबर में भी इतना ही। आप बने रहिए वन इंडिया के साथ।